Hi everyone, welcome back to my channel. उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ कि गर्मी में आप लू से कैसे बचें। आज मैं आपको इसका कारण, लक्षण और इलाज भी बताऊंगा कि अगर आपको लू लग गई है तो इसके क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं, किन कारणों की वजह से आपको लू लग गई है और इसका क्या इलाज है। क्योंकि दोस्तों, जब आपको लू लग जाती है तो आप बहुत बीमार हो जाते हैं और काफ़ी परेशान होते हैं। जैसा कि अब गर्मियों का मौसम शुरू हो गया है और धीरे-धीरे करके लू भी चलना शुरू हो गई है, तो उससे कैसे बचा जाए जिससे कि आप पूरी तरह से फिट रहें और आपकी गर्मियाँ बड़ी आराम से निकलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को एंड तक देखिएगा जिससे कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके लक्षण की कि अगर आपको लू लग गई है तो इसके क्या-क्या लक्षण हैं। अगर आपका मुंह सूखता है या आपके गले में कांटे जैसा लगता है, जैसे लगता है कि आपके गले में कोई कांटा चुभ रहा है, आपका गला बहुत सूख रहा है, आपकी हथेली, तलवों और आंखों में जलन महसूस होती है, आपको तेज़ बुखार हो जाता है, आपके बॉडी में दर्द होता है, आपकी बॉडी बहुत कमज़ोर और थकी थकी फील करती है, आंखों के नीचे कालापन हो जाता है, आपको बहुत बेचैनी घबराहट रहती है, तो ये सारे लक्षण होते हैं लू लगने के। अगर आपको इनमें से कोई भी लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आपको लू लग गई है। अब आपको इससे बचा, बचना कैसे है, आप लू से कैसे बच सकते हैं, इस बारे में बात करते हैं। उसके लिए दोस्तों, अगर बहुत तेज़ धूप है और बहुत तेज़ गर्म हवाएं चल रही हैं तो अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो आप घर से बाहर ना निकलें। और अगर आपका जाना बहुत ज़रूरी है तो आप घर से ठंडा पानी पी कर निकलें और साथ ही साथ आप छाता या गमछा ले लें और उसको अपने सर पे और कानों पे अच्छी तरह से लपेट लें, जिससे कि आप लू की गर्म हवा से बच सकें और आपको लू ना लगे। और अब बात करते हैं दोस्तों इलाज की कि अगर आपको लू लग गई है तो इसका क्या इलाज है। दोस्तों, लू एक बहुत ही ख़राब चीज़ है। अगर आपको लू लग गई है तो इससे आपकी जान भी जा सकती है। अगर किसी को लू लग गई है तो आप उसे लिटा दें, बहुत आराम से लिटा दें और उसके मत्थे पे ठंडे पानी की पट्टियाँ रखें, उसको बर्फ़ दे दें, बर्फ़ का एक छोटा टुकड़ा दे दें उसको चूसने के लिए कि वो बर्फ़ को चूसे। प्याज का ताज़ा रस निकाल कर दो-दो चम्मच थोड़ी-थोड़ी देर पे उसको देते रहें। खाने में आप फल या फलों के जूस का ही सेवन करें। और अगर आपको बुखार है तो बुखार में आप हल्का खाना खाएं, जैसे खिचड़ी है या कोई भी हल्का खाना आप खाएं, बहुत ज़्यादा भारी खाना आप ना खाएं। और सबसे ज़रूरी ये सब तो आपको करना ही है, इसके साथ साथ सबसे ज़रूरी आप तुरंत डॉक्टर को दिखाएं जिससे कि आपका टाइम पे इलाज हो सके और अगर आपको लू लग गई है तो आप इस गंभीर परेशानी से बच सकें और जल्दी से ठीक हो सकें। तो दोस्तों, ये थे लू लगने के कारण, लक्षण और इलाज। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मैं कोई भी वीडियो बनाऊं तो आप तक ज़रूर पहुंचे। Thank you.